Hello friends, welcome back to our YouTube channel Prabha Law Classes. Friends, जैसे कि हमने आपको बताया था कि हम डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, वैसे ही आज का जो हमारा टॉपिक है वो JURISPRUDENCE का है और हम JURISPRUDENCE पे एक सीरीज बनाने जा रहे हैं। बैक टू बैक टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। तो आज का टॉपिक है, आज हमारा जैसे कि हमने बताया था JURISPRUDENCE का हमारा टॉपिक डिस्कस करेंगे हम। इसमें करेंगे डेफिनेशंस और IMPORTANCE OF JURISPRUDENCE। देखिए, JURISPRUDENCE थोड़ा सा टफ सब्जेक्ट मानते हैं स्टूडेंट्स, क्योंकि कुछ जूरिस्ट जो होते हैं उनकी डेफिनेशन कहीं ना कहीं एक दूसरे से मैच कर जाती है, वहीं पे कंफ्यूजन क्रिएट होने लगती है। तो JURISPRUDENCE को समझने से पहले उसका एक कंसेप्ट क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। देखिए, जो पर्सन है, व्यक्ति है, वो सोसाइटी का एक अनडिवाइडेड पार्ट होता है, क्योंकि सोसाइटी में एक पर्सन दूसरे पर्सन पर डिपेंड होता है। सोसाइटी में जो लोग होते हैं वो आपस में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ट्रांजैक्शंस करते हैं, प्रॉपर्टी सेल करते हैं, परचेज करते हैं। तो उनकी इस सारी एक्टिविटीज़ को, जो भी सेल, कॉन्ट्रैक्ट, एग्रीमेंट, परचेज वगैरह ये सब वो जो कर रहे हैं, उसको कंट्रोल करने के लिए एक लॉ की ज़रूरत होती है। और वो लॉ कैसा होना चाहिए या कैसा वो है, या किस तरह का लॉ या किस तरह की विधि प्राचीन काल से फॉलो करते आ रहे हैं सोसाइटी के लोग, इस चीज की सिस्टमैटिक स्टडी ही आपकी क्या कहलाती है, JURISPRUDENCE। यानी कि JURISPRUDENCE किसके बारे में बताता है, लॉ के बारे में, कि लॉ की क्या डेफिनेशन है और सोसाइटी के अकॉर्डिंग क्या डेफिनेशन होनी चाहिए, उसको एक्सप्लेन करता है, उसका नेचर बताता है लॉ का, उसका ओरिजिन बताता है और ऑब्जेक्ट बताता है कि किस ऑब्जेक्ट के लिए लॉ का निर्माण किया जा रहा है, क्या ऑब्जेक्ट है किसी लॉ के बनाने के पीछे। यहाँ पर एक पर्सन है, वो अपने घर में बैठा हुआ है, वो यही चाहेगा कि कोई सेकंड पर्सन आकर के उसका जो राइट ऑफ एंजॉयमेंट है अपने इस घर का, उसका वायलेशन ना करे। क्यों? इसका राइट है कि वो अपने घर को सेल कर सकता है, उसका यूज कर सकता है, ठीक है, उसको डिस्पोज कर सकता है, कुछ भी उसको कर सकता है। तो यहाँ पे वो यही चाहेगा कि कोई सेकंड पर्सन ना आए। तो अगर इसके रिगार्डिंग अगर कोई लॉ बनाना होता है तो वो किस तरह से बनाया जाएगा, यानी कि वो किस तरह का होना चाहिए, किन किन चीज़ों को माइंड में रख के लॉ बनाना चाहिए। वहीं अगर कहा जाए रास्ते में अगर कोई पर्सन जा रहा है और कोई सेकंड पर्सन आके उसको रेस्ट्रेन करने लगता है, रोकने लगता है, तो ये भी आ, फिर इसके बारे में अगर सोचा जाए कि इसके लिए क्या लॉ होने चाहिए, अगर ऐसा करना है, अगर कोई पर्सन कर रहा है तो वो सही कर रहा है या गलत कर रहा है, और अगर इसके लिए कोई लॉ बनना चाहिए तो वो कैसा बनना चाहिए, किस चीज़ को ध्यान में रख के बनना चाहिए। वैसे ही अगर कोई पर्सन जा रहा है, कोई सेकंड पर्सन आता है, उससे आ, क्या नाम है, जो पैसे हैं उससे वो सब छीन लेता है, तो यहाँ पर ये सब चीज़ें क्या है, अब ये सारी क्या है, कहीं ना कहीं दूसरे पर्सन के जो राइट है उसको वायलेट कर रहे हैं। तो अब उन राइट को वायलेट करने के जो रेमेडी इनको मिलनी चाहिए वो रेमेडी किस तरह की होनी चाहिए, रेमेडी किसके थ्रू मिलेगी, लॉ के थ्रू मिलेगी, और लॉ किस तरह का होना चाहिए, यही आंसर हमारा देता है JURISPRUDENCE। इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो लॉ क्या है या फिर लॉ क्या था, क्या होना चाहिए, इन सब चीज़ों का कॉम्बिनेशन ही आपका JURISPRUDENCE होता है, जो कि बताता है कि लॉ का ओरिजिन कैसे हुआ, किन चीज़ों को ध्यान में रखा गया और किन चीज़ों को ध्यान में रख के लॉ बनाना चाहिए। अकॉर्डिंग टू सोशल ट्रांसफॉर्मेशन, समाज में जब परिवर्तन होता है तो परिवर्तन के साथ साथ लॉ का भी क्या परिवर्तन, लॉ में भी परिवर्तन होते हैं। आपने देखा होगा डिफरेंट डिफरेंट अमेंडमेंट्स होते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली JURISPRUDENCE का मतलब है विधि का ज्ञान, कि विधि क्या है और कैसी होनी चाहिए अकॉर्डिंग टू सोशल ट्रांसफॉर्मेशन। अब थोड़ा थ्योरी बेस पे अगर हम आते हैं तो JURISPRUDENCE क्या होता है। There is no universal और uniform DEFINITION OF JURISPRUDENCE since people have different ideologies and notions throughout the world. It is very vast subject. अगर कहा जाए तो कहीं पूरे यूनिवर्स में ऐसी कोई एग्जैक्ट DEFINITION नहीं है JURISPRUDENCE की। यहाँ पे जो डिफरेंट डिफरेंट आइडियोलॉजीज की थॉट्स हैं, आइडियोलॉजीज जो हैं, थॉट्स हैं उनकी वर्ल्ड में, उन्होंने अपने डिफरेंट डिफरेंट व्यूज दिए हैं। और अगर कहा जाए तो ये बहुत ही वास्ट सब्जेक्ट है जिसको किसी भी बाउंड्री में या सीमाओं में नहीं बांधा जा सकता JURISPRUDENCE को, क्योंकि समय के साथ साथ क्या है, लॉ की डेफिनेशंस भी चेंज होती रहती हैं। It is believed that Roman were the first who started study what is law. अगर आ, कहा जाए तो जो रोमन्स थे सबसे पहले उन्होंने जो लॉ है उसको डिस्कवर करना शुरू किया कि लॉ है क्या। ठीक है, तो सबसे पहले जो रोमन्स थे उन्होंने अपनी डेफिनेशंस देनी शुरू की कि लॉ क्या होता है। मीनिंग की अगर बात करें तो word jurisprudence has derived from the Latin word jurisprudentia, where juris means law and prudentia means knowledge. जो jurisprudence आपका वर्ड है वो दो वर्ड से मिलकर बना है, first juris, second prudentia. Juris का मीन्स होता है लॉ एंड प्रूडेंशिया का मीन्स होता है नॉलेज। तो यहाँ पे अगर इसको कंबाइंड वे में अगर हम कहें तो नॉलेज ऑफ लॉ, विधि का ज्ञान, लॉ का नॉलेज। अगर आगे अगर IMPORTANCE OF JURISPRUDENCE की बात करें तो jurisprudence is the grammar of law. Jurisprudence क्या है? ग्रामर है लॉ की। यानी कि अगर आप कोई टॉपिक, कोई आर्टिकल पढ़ रहे हैं, हिंदी का हो या फिर इंग्लिश का हो, तो उसमें अगर कोई लाइन अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो आप किसकी हेल्प लोगे? ग्रामर की हेल्प लोगे, ठीक है, व्याकरण की सहायता लोगे, कोई वर्ड अगर समझ में नहीं आया। सेम वैसे ही JURISPRUDENCE भी क्या है? ग्रामर ऑफ लॉ है, लॉ की ग्रामर का काम करता है। It helps a person to understand the language and the grammar of law. ये हेल्प करता है, JURISPRUDENCE हेल्प करता है अंडरस्टैंड द लैंग्वेज, उस लैंग्वेज जो भाषा है लॉ की उसको समझने के लिए किस तरह से, grammar of law. Next, jurisprudence help the जजेस and lawyers in ascertaining the truth meaning of the law passed by the legislator by the providing the rules of interpretation. Jurisprudence जजेस की और लॉयर्स की हेल्प करता है किसमें? जब कोई लेजिस्लेचर के द्वारा पास किया गया कोई लॉ होता है उसको जब इंटरप्रिटेट करने का बात आती है तो वहां पे किसकी हेल्प ली जाती है? JURISPRUDENCE की हेल्प ली जाती है। Therefore, the study of jurisprudence should not be confined to the study of positive law, but also must includes normative study. इसलिए जो JURISPRUDENCE का अध्ययन है, स्टडी ऑफ JURISPRUDENCE है, should not confine the study of positive. ये सिर्फ केवल positive law, positive law means होता है आपका मैन मेड लॉ ही नहीं कि का ही अध्ययन नहीं है, बल्कि also must include normative study, बल्कि एक ये क्या है, मानिकी अध्ययन है, normative study. Next, this study should deals with the improvement of law in the context of prevailing socioeconomic and political philosophies of time, place and circumstances. JURISPRUDENCE के थ्रू ही जो इम्प्रूवमेंट होता है लॉ में हेल्प मिलती है कि कोई भी सोसाइटी जो होती है वो आपकी स्थिर नहीं होती है।
Society is ever changing. Social transformation is the basic thing that change a society. और अगर सोसाइटी में चेंज होगा तो सोसाइटी के लॉज में भी चेंजेस होंगे। इन शॉर्ट कि जो भी सोसाइटी में इकोनॉमिकल, सोशल, पॉलिटिकल या फिलोसफी ऑफ टाइम के बिहाफ पर या प्लेस या किसी डिफरेंट सर्कमस्टांसेस के आधार पर लॉ में अगर चेंजेस किए जाएंगे तो वहां पर JURISPRUDENCE की स्टडी की जाती है। Most of our law has been taken from common law system. जितने भी हमारे मोस्ट ऑफ लॉज हैं वो क्या हैं, कॉमन लॉ सिस्टम से ही ड्राइव किए गए हैं। Bentham is known as the father of jurisprudence. Bentham को JURISPRUDENCE VIDHISHASTRA का पिता यानी कि फादर कहा जाता है। और अगर ये कहा जाए कि जो मॉडर्न JURISPRUDENCE है उसका फादर किसे कहा जाता है, तो वो कहा जाता है ऑस्टिन को। तो Austin took his work further. Bentham was the first one to analyse what is law. अगर कहा जाए तो बेंथम एक पहला ऐसा व्यक्ति था जिसने लॉ का एनालाइज किया था और उसके ही थॉट्स को जो ऑस्टिन थे वो आगे लेकर गए थे। देखिए जो बेंथम थे उनका रिटर्न में ऐसा कोई वर्क नहीं था, उनके जो थॉट्स थे, उनका जो कंडक्ट थे, उनको ही फॉलो करते हुए ऑस्टिन ने अपनी थ्योरीज आगे जाके दी थी। बेंथम अपनी स्टडी को टू पार्ट्स में बता डिवाइड करते हैं और कहते हैं कि लॉ आपका दो पार्ट में डिवाइड होता है। The first is law as it is, कि लॉ जैसा कि वह है, यानी कि नो मैटर वह अच्छा है या बुरा है, प्रेजेंट में जो लॉ है वही क्या है, लॉ है, यानी कि कमांड ऑफ सॉवरेन जैसा कि वह है, यानी कि अगर किसी सॉवरेन अथॉरिटी ने अगर कोई लॉ बनाया है तो वो क्या है, वो प्रेजेंट लॉ है, और वो लॉ चाहे आ, सही हो या गलत हो वो लॉ ही माना जाएगा, नो मैटर राइट्स और wrong. The second is law is ought to be, law जैसा कि वह होना चाहिए, यानी कि विधि जैसी कि वह होनी चाहिए। अब चाहिए से मतलब ये है कि जो लॉ है वो तो है, लेकिन उसमें अगर ये होता तो ज्यादा बेटर होता, ठीक है, नो मैटर। तो यहाँ पे ये क्या कह रहा है, यहाँ आता है मॉरलिटी ऑफ लॉ, कि अगर कोई लॉ है, अगर उसे ये कहने लगे नहीं ये गलत है और ये ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए, तो वो नो मैटर, वो कोई मैटर नहीं करता है कि वो सही है या गलत है। यहीं पे अगर हम मॉरलिटी की बात करें, यानी कि जैसा कि वह है या जैसे कि वह होनी चाहिए, यहाँ पे जो ऑस्टिन, अब हम आगे जाके पढ़ेंगे, ऑस्टिन यही बात कहते हैं कि कोई मैटर नहीं करता कि लॉ कैसा है, कमांड ऑफ सॉवरेन, जो कमांड दी है सॉवरेन ने, जो लॉ बनाया है एक सॉवरेन अथॉरिटी ने, एक संप्रभु ने, स्टेट ने जो लॉ बनाया है, वो लॉ को फॉलो किया जाएगा, वही लॉ है, चाहे वो सही है या गलत है। वहीं अगर हम ऑस्टिन की थ्योरी को साथ में रख के अगर हम कहने लगे तो सैरोगेसी एंड मॉरलिटी अगर दोनों को मैच किया जाए तो सैरोगेसी क्या है, एक लॉ है, अब वो सही है या गलत है नो मैटर, ये मैटर नहीं करता है। यहीं पे अगर कोई ये कहने लगे कि नहीं सैरोगेसी जो है वो सही नहीं है, यानी कि वो गलत है, तो वहाँ पे ऑस्टिन इस चीज को नहीं मानते हैं कि लॉ में मोरलिटी नाम की कोई चीज नहीं होती है, लॉ जो बना दिया गया है वही फॉलो किया जाएगा, चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो। JURISPRUDENCE के अंदर हम क्या-क्या पढ़ते हैं? JURISPRUDENCE के अंदर हम आगे पढ़ेंगे legal concept, legal theories, source of law, classifications of law और हिस्टोरिकल इन्फ्लुएंस के जो हमारा ऐतिहासिक परिदृश्य है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो है लॉ का, वो क्या है, सोर्स ऑफ लॉ, लॉ का ओरिजिन कहाँ से हुआ, ठीक है, सोर्स क्या है लॉ का, उस पे क्या-क्या लीगल थ्योरीज, अ, जो दी हैं जूरिस्ट ने वो हम डिस्कस करेंगे, लीगल कंसेप्ट्स हम देखेंगे और उनको क्लासिफिकेशन करेंगे लॉ को कि लॉ कितने टाइप का होता है, आगे जो जूरिस्ट ने डिफरेंट डिफरेंट टाइप से, अ, उसको क्लासीफाई किया है। डेफिनेशंस की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम, अ, जो डेफिनेशन है ऑस्टिन की डिस्कस करेंगे। Austin was the first jurist to make jurisprudence as a science. Austin ऐसे पहले जूरिस्ट थे जिन्होंने JURISPRUDENCE को एज अ साइंस यूज किया। He defined jurisprudence as the philosophy of positive law. उन्होंने जो JURISPRUDENCE है उसको फिलॉसफी ऑफ पॉजिटिव लॉ कहा। फिलॉसफी ऑफ पॉजिटिव लॉ, अब यहाँ पर जैसे कि हमने आपको बताया था कि JURISPRUDENCE तो खुद ही एक इंटरप्रिटेशन का काम करता है, ग्रामर का काम करता है कि लॉ को अगर इंटरप्रिटेट करना हो, उसका मीनिंग अगर पता लगाना हो तो क्या JURISPRUDENCE का सहारा लिया जाएगा। तो यहाँ पर जो फिलॉसफी ऑफ पॉजिटिव लॉ है उसका क्या मीनिंग है, यहाँ पे हम देखते हैं कि the philosophy of positive law, philosophy वहाँ पे जो जब ऑस्टिन ने ये डेफिनेशन अपनी दी थी उस टाइम जो फिलॉसफी थी बहुत अपने पीक पर थी। तो फिलॉसफी से यहाँ हम मतलब निकालेंगे एनालाइज करना।
ठीक है, फिलोसफी ऑफ पॉजिटिव लॉ। अब यहाँ पे दूसरा आता है पॉजिटिव लॉ। पॉजिटिव लॉ क्या होता है? तो पॉजिटिव लॉ होता है man made law, law enforce by the sovereign political authority. जो एक किसी मैन मेड लॉ का मतलब ये है कि जो किसी पर्सन ने, मानव द्वारा निर्मित विधि जो होती है, जो किसी व्यक्ति ने निर्मित की है, व्यक्ति कौन? एक सॉवरेन अथॉरिटी। तो यहाँ पे ऑस्टिन कहते हैं कि JURISPRUDENCE क्या है? जो पॉजिटिव लॉ है, मैन मेड लॉ है, उसका क्या है? एनालाइज करना है, उसको एनालाइज करना ही क्या है? JURISPRUDENCE है। Law is law as it is existing law. दूसरी चीज क्या है कि वो कहते हैं कि लॉ, एग्जिस्टिंग लॉ की वो बात करते हैं कि वर्तमान में जो लॉ है उसकी स्टडी को, उसे ही वो लॉ मानते हैं। वो जो पास्ट में लॉ था या फ्यूचर में जो होने वाला है उस लॉ के बारे में बात नहीं करते। In other words, jurisprudence is not a moral philosophy, but it is a scientific and systematic study of existing, actual and positive law. यहाँ पे जो, जो ऑस्टिन है वो ये कहते हैं कि जो JURISPRUDENCE है एक मॉरल फिलॉसफी नहीं है, उसमें नैतिकता का कोई मतलब नहीं है, बट वो क्या है, एक साइंटिफिक सिस्टमैटिक स्टडी है, एक साइंटिफिक और सिस्टमैटिक स्टडी है, अध्ययन है किसका, ऑफ एग्जिस्टिंग, जो वर्तमान में एग्जिस्ट कर रहा है, वर्तमान में है, एक्चुअल पे और पॉजिटिव लॉ है, मैन मेड लॉ है, उसकी साइंटिफिक और सिस्टमैटिक स्टडी ही क्या है, आपका JURISPRUDENCE है। Has distinguished from the natural, ideal and moral law. और जो ये JURISPRUDENCE है वो भिन्न है, डिस्टिंग्विश्ड है, उसमें लॉ में जो JURISPRUDENCE है उसका नेचुरल लॉ, मॉरल लॉ से, आइडियोलॉजी से उसका कोई दूर दूर तक कोई मतलब नहीं है। यानी कि यहाँ पे ऑस्टिन ने किस पे जो है फोकस किया है, law as it is, law जैसा कि वह है, existing law. This has two aspect attached to it. इनके साथ उन्होंने दो एस्पेक्ट अपने अटैच किए हैं, जिसे कहा गया है जनरल JURISPRUDENCE और पर्टिकुलर JURISPRUDENCE। जनरल JURISPRUDENCE की अगर बात करें तो जनरल JURISPRUDENCE होता है जो यूनिवर्सल लॉ होते हैं, जो यानी कि एक टोटल जो पूरी सोसाइटी है, वर्ल्ड में जितना भी समाज है, वो किन किन चीज़ों को फॉलो करते हैं। कुछ रूल्स ऐसे होते हैं जो हर एक सोसाइटी फॉलो करती है, ठीक है, तो वो क्या होते हैं, वो यूनिवर्सल JURISPRUDENCE के अंदर आते हैं। दूसरा है पर्टिकुलर जुरिस, पर्टिकुलर JURISPRUDENCE यानी कि उसका एक पार्ट, यानी कि यूनिवर्स का एक पार्ट का मीन्स किसी राष्ट्र की विधि से है, एक्चुअल सिस्टम्स ऑफ लॉ की वास्तव में वो किस, वो किस सिस्टम से चल रही है, तो वो आपका हो गया पर्टिकुलर JURISPRUDENCE।
अब किसी ने अगर अपना व्यूज रखा है तो नॉर्मल सी बात है कि उसका क्रिटिसिज्म तो होना ही होना है। अब अब बात आती है ऑस्टिन की क्रिटिसिज्म की। तो Austin definitions criticise by Salmond and Holland and other jurist. इसको सामंड और हॉलैंड ने उसको क्रिटिसाइज किया था किस ग्राउंड पर? इस ग्राउंड पे कि जो उन्होंने एक जनरल JURISPRUDENCE और पर्टिकुलर JURISPRUDENCE का क्लासिफिकेशन किया गया किया है वो प्रॉपर नहीं है और ना ही वो अप्रोप्रिएट है, अच्छे से वो उसको डिफाइन नहीं करता। नेक्स्ट हमारी आती है हॉलैंड की DIFINITION. हॉलैंड कहते हैं jurisprudence means the formal science of positive law. It is an analytical science rather than a material science. अब यहाँ पर जो स्टूडेंट्स हैं उनको प्रॉब्लम ये होती है कि अभी ऑस्टिन ने भी पॉजिटिव लॉ की बात कर रहा था और यहाँ हॉलैंड के भी पॉजिटिव लॉ आ गया है। अब ये दोनों अलग कैसे हैं, अब तो दोनों एक जैसे ही हो रहे हैं। तो छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं वो JURISPRUDENCE में जो कीवर्ड्स होते हैं उन्हें ही हमें क्या करना होता है, समझना होता है। तो यहाँ पे जो हॉलैंड है उनकी DIFINITION कह रही है formal science of positive law. अब यहाँ पर हम ये जो वर्ड है, एक फॉर्मल, दूसरा साइंस और तीसरा पॉजिटिव लॉ। पॉजिटिव लॉ मैंने आपको बता ही दिया था। पॉजिटिव लॉ क्या होता है, सॉवरेन अथॉरिटी द्वारा बनाए गए जो रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं वो पॉजिटिव लॉ होते हैं, यानी कि मैन मेड लॉ। अब दूसरी आती है साइंस। साइंस का क्या मतलब होता है? साइंस का मतलब होता है क्रमबद्ध अध्ययन, यानी कि सिस्टमेटिक स्टडी। दूसरी चीज फॉर्मल। फॉर्मल यानी कि औपचारिक। औपचारिक यानी कि जो मानवीय व्यवहार हो, जो ह्यूमन कंडक्ट है, उससे रिलेटेड जो रूल्स होते हैं। तो यहाँ पर हॉलैंड क्या कह रहे हैं, हॉलैंड का मतलब यहाँ पे ये है कि लॉ क्या है, वास्तविक विधि का औपचारिक विज्ञान। यहाँ पर ऑस्टिन कह रहे थे हमारे कि वो क्या है, पॉजिटिव लॉ है, ठीक है, फिलॉसफी ऑफ पॉजिटिव लॉ है कि जो मैन मेड लॉ है उसका एनालाइज करना है। और क्या चीज कह रहे हैं वो, एग्जिस्टिंग लॉ के बारे में उन्होंने बताया था ऑस्टिन ने कि जो जैसी है, चाहे वो अच्छी है या बुरी है, उससे कोई मैटर नहीं करता है। लॉ का मतलब लॉ है, लॉ है जो वर्तमान में है वही क्या है, लॉ है। यानी कि फॉर्मल यानी कि मानवीय व्यवहारों को नियंत्रित करने वाले जो नियम हैं उनका क्रमबद्ध अध्ययन करना ही JURISPRUDENCE है, हॉलैंड ये कहते हैं। यानी कि वो एक एग्जाम्पल के थ्रू बताते हैं, एक लकड़ी का टुकड़ा ले लेते हैं और दूसरी तरफ एक पत्थर ले लेते हैं।
ऑस्टिन कहते हैं कि जो जैसा है वैसा है, चाहे वो सही है या गलत है, यानी कि एक पत्थर है और एक लकड़ी है, है तो है। लेकिन हॉलैंड यहाँ पर कहते हैं कि अगर एक लकड़ी को पत्थर के साथ कंबाइन करके एक हथौड़ा या बना दिया जाए या एक कुल्हाड़ी बना दी जाए तो वहाँ पर क्या होगा, उसको यूटिलाइज किया जा सकेगा। अर्थात हॉलैंड यहाँ पर कहते हैं कि मानवीय संव्यवहारों को रेगुलेट करने वाली जो लॉ है वो ही JURISPRUDENCE कहलाता है, ना कि कमांड ऑफ सॉवरेन ही आपका लॉ माना जाएगा। नेक्स्ट हमारी DIFINITION आती है सालमन की। सालमन कहते हैं that jurisprudence is science of law. By law he means law of land और सिविल लॉ। यहाँ पे क्या कह रहे हैं सामन? सामन कह रहे हैं jurisprudence is a civil law. Civil law means law of citizen, नागरिक विधि। और नागरिक विधि यानी कि सिविल लॉ क्या होता है कि किसी कंट्री के जो सिटीजन्स होते हैं उनके लिए बनाया गया जो लॉ होता है वही क्या होता है, सिविल लॉ होता है, जिसको फॉलो करना सभी सिटीजन्स की ड्यूटी होती है। और अगर फॉलो नहीं किया जाएगा तो उसके लिए क्या होता है, पनिशमेंट होता है। वहीं पे अगर इंटरप्रिटेशन की अगर मैं बात करूं तो इन्होंने आ, हम यहाँ पे दो चीज़ को अगर देखें तो साइंस, साइंस का मतलब होता है सिस्टमैटिक स्टडी, और सिविल लॉ मैंने आपको बता ही दिया, सिविल लॉ होता है आपका नागरिक विधि, यानी कि किसी भी सिविल लॉ का क्रमबद्ध अध्ययन, यानी कि systematic study of civil law is jurisprudence. यहाँ पे सामन ने ये कहा है। अब यहाँ पे सामन की जो है क्रिटिसिज्म हुआ है। क्रिटिसिज्म किस बात पे हुआ है? क्रिटिसिज्म हुआ है उनका कि जो उन्होंने JURISPRUDENCE को साइंस ऑफ सिविल लॉ कहा है वो उन्होंने बहुत ही क्या किया है, नैरो कर दिया है एरिया जो है JURISPRUDENCE का, और यहाँ पे वो सिर्फ पर्टिकुलर लीगल सिस्टम जो है उसको फॉलो करते हैं। जब हम आगे जाके जो है डिटेल में स्टडी करेंगे, जब स्कूल्स हम डिस्कस करेंगे तो उसमें हम और एक्सप्लेन करके वाइडली जो है डिस्कस करेंगे सामन के बारे में।
नेक्स्ट हमारी आती है अल्पियन की डेफिनेशन। अल्पियन क्या कहते हैं? Jurisprudence is the knowledge of things divine and human. यहाँ पे अल्पियन कहते हैं VIDHISHASTRA जो है वो दिव्य, डिवाइन यानी कि दिव्य और मानवीय, ह्यूमन मानवीय चीजों का ज्ञान है। The science of just and unjust, और सही और गलत का विज्ञान है, यानी कि विज्ञान, फिर वही वर्ड यूज कर रही हूँ, विज्ञान वर्ड आया है तो क्या है? सिस्टमेटिक स्टडी, यानी कि क्रमबद्ध अध्ययन, किसका सही और गलत का, क्या सही है और क्या गलत है किसी पर्सन के लिए, उसका क्रमबद्ध सिस्टमेटिक स्टडी ही क्या है आपका JURISPRUDENCE है। अब मैंने कुछ, उम, ऑब्जेक्टिव्स, अ, क्वेश्चंस रखे हुए हैं, आप कमेंट बॉक्स में इनके आंसर दीजिएगा अगर वीडियो आपकी समझ में आई है तो। मैं क्वेश्चन रिपीट कर देती हूँ। Who said that law is a command? किसने कहा कि लॉ जो है वो कमांड है यानी कि आदेश है। सेकंड क्वेश्चन है वर्ड जूरिस मीन्स, जो, अ, हमारा JURISPRUDENCE है जो दो वर्डों से मिलकर बना है उसमें पहला है जूरिस, तो उसका मीनिंग क्या है। थर्ड क्वेश्चन है word prudentia means law, knowledge, command और order. The fourth is who defined jurisprudence as philosophy of positive law? Austin, Holland, Salmond या फिर Kitton. Next and last, according to John Austin, the subject matter of jurisprudence is positive, negative, both A and B and metaphysical. ठीक है, तो आप इनके आंसर कमेंट बॉक्स में करेंगे। अगर जो भी आज मैंने आपको कंसेप्ट क्लियर करा है अगर वो सारा क्लियर हो गया है तो I hope you will be able to answer. And that's thanks for watching. Please like, share and subscribe. और हम JURISPRUDENCE की सीरीज पे वर्क कर रहे हैं तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा JURISPRUDENCE से ही रिलेटेड होगा। और अगर किसी और टॉपिक्स पे रिलेटेड अगर आपको किसी को वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट्स करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो okay, take care, have a nice.